Hello everyone, जय हिंद। I hope you all are doing well. हम करने जा रहे हैं mains previous year question analysis. आज हम देखेंगे general studies paper three biodiversity and environment section का एक क्वेश्चन और करेंगे उसकी एनालिसिस। तो शुरू करने से पहले मैं आपको अपने कोर्सेज़ के बारे में बता दूं। हमारा एक Current Affairs बैच रन कर रहा है जिसमें PDFs plus live doubt sessions लिए जाते हैं रेगुलर बेसिस पे। GS pre plus mains batch है, बिल्कुल फुल फ्लेज बैच है जिसमें बिल्कुल ज़ीरो से तैयारी करवाई जा रही है। एनसीईआरटी सिक्स क्लास से लेके एडवांस बुक्स तक की कवरेज करवाई जा रही है। Mains answer writing बैच है जिसमें बिल्कुल एक्सपीरियंस्ड फैकल्टी answer writing करवाएंगे और उस पर उसका इवैल्यूएशन भी करेंगे और इम्प्रूवमेंट्स भी सजेस्ट करेंगे। And NCERT self study cum test series batch जिसमें डेली बेसिस पे टारगेट्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे और टेस्ट सीरीज़ भी दी जाएंगी उन्हीं टारगेट्स के बेसिस पे। तो उनको एनरोल करने के लिए नीचे दिए गए नंबर पे 9713282838 पे व्हाट्सएप या Telegram करके आप उन कोर्सेज पे एनरोल कर सकते हैं। तो चलिए अपना सेशन शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, access to affordable, reliable, sustainable and modern energy is the sine qua non to achieve sustainable development goals. Comment on the progress made in India in this regard. सतत विकास लक्ष्यों SDG को प्राप्त करने के लिए सस्ती, विश्वसनीय, टिकाऊ और आधुनिक ऊर्जा तक पहुंच अनिवार्य है। इस संबंध में भारत में हुई प्रगति पर टिप्पणी कीजिए। ये क्वेश्चन जैसे हमने बात की GS 3 biodiversity and environment section के अंडर आता है और ये UPSC ने 2018 में पूछा था। अब अब जब हम इस क्वेश्चन को समझने समझेंगे कि इस क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, तो इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है access to affordable, reliable, sustainable and modern energy. मतलब यहाँ पे बेसिकली उस एनर्जी की बात की जा रही है जो सस्ती हो, जो सब लोग ले सके, सस्ती हो यूज़ करना, reliable हो जिस पे हम विश्वास कर सके, विश्वसनीय हो, टिकाऊ हो, Sustainable हो और जो मॉडर्न ऊर्जा में आती हो, आधुनिक हो। जैसे हम फॉर एन एग्जांपल अगर अभी के लिए हम देखें तो सोलर एनर्जी हो सकती है, अफोर्डेबल है क्योंकि सूरज की किरणों पे तो आ, हम कोई पैसा नहीं लगा रहे हैं, हम वो तो हमें फ्री में ही मिल रही है ना सनलाइट। तो reliable है, सूरज की किरणें तो मिलती ही रहेंगी, वो ख़त्म नहीं होंगी कभी, डिस्ट्रक्ट नहीं हो सकती, वो हमें आती ही रहेंगी। Sustainable है, टिकाऊ है और एक modern energy से हम उसको रिट्रीव कर सकते हैं modern टेक्नोलॉजी से। तो एक sine qua non है, sine qua non मतलब एसेंशियल है, ज़रूरी है। ज़रूरी किसके लिए है? अपने Sustainable Development Goals को अचीव करने के लिए। अब हमारे Sustainable Development Goals क्या हैं? तो 2015 में Sustainable Development Goals सेट किए गए थे, सेवनटीन गोल्स थे जो हमने सेट किए थे, अगर आप लोगों को जानकारी हो तो। उसमें से एक गोल हमारा affordable energy, access to affordable energy करके भी एक गोल है। नीचे कमेंट सेक्शन में प्लीज़ बताएं, आपको पता है तो, कि वो गोल कौन सा है, कौन सा गोल, कौन से नंबर का गोल है जो कि एनर्जी से रिलेट करता है। तो इसमें ये कहा जा रहा है कि Sustainable Development सारे गोल्स को अचीव करने के लिए जो एनर्जी का गोल है उसको अचीव करना बहुत ही ज़रूरी है। तो उसको अचीव करना, जब हमें अचीव करना है तो India उस पर क्या प्रोग्रेस कर रही है, क्या India की प्रोग्रेस है, क्या India की प्रतिक्रिया है जिससे कि India उस गोल को अचीव कर सकती है, उस पर प्रोग्रेस कर सकती है, तो उस पर हमें बात करनी है। तो बेसिकली हमारा पॉइंट ऑफ फोकस क्या है, एनर्जी। एनर्जी के गोल पे हमें फोकस करना है कि हम उस उस गोल को हम कैसे फोकस कर सकते हैं और हमें उसको Sustainable Development गोल है। और ये भी बोला हुआ है कि अचीव सारे गोल इसके थ्रू ही हो सकते हैं, मतलब इसके बिना कोई भी गोल अचीव नहीं हो सकता। तो बेसिकली हम अपने इंट्रोडक्शन में Sustainable Development गोल्स को एनर्जी से कनेक्ट करते हुए बताएंगे। मेन पार्ट में हम ये बताएंगे कि India किस तरीके से प्रोग्रेस कर रही है, क्योंकि मेन चीज़ हमें क्वेश्चन में क्या पूछी गई है कि India की प्रोग्रेस क्या है। तो हम India की प्रोग्रेस के बारे में अपने मेन मेन पार्ट में बताएंगे, बॉडी में बताएंगे, फिर हम उसको लास्ट में कंक्लूड करते हुए अपने आंसर को एंड करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Access to affordable, reliable, sustainable and modern energy जिसकी बात की जा रही है वो हमारा Sustainable Development गोल सेवन में आता है। I hope आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में लिख दिया होगा, सही लिखा होगा आप लोगों ने। ये एक गोल है आउट ऑफ, जैसा अभी मैंने बताया, सेवनटीन Sustainable Development गोल्स हैं जो इंटरनेशनल कम्युनिटी ने टू थाउजेंड फिफ्टीन में अडॉप्ट किए थे। उन गोल्स में से एक गोल है Sustainable Development गोल सेवन, और हमने ये एक एम रखा है कि हम टू थाउजेंड थर्टी तक इन सेवनटीन गोल्स को अचीव करेंगे। तो यही बोला जा रहा है कि इन गोल्स को अचीव करने के लिए Sustainable Development goal seven, that is access to affordable, मतलब अ, सस्ती, विश्वसनीय, टिकाऊ और आधुनिक ऊर्जा तक पहुंच करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसी के, उसके बिना हम बाकी के गोल्स को, बाकी के लक्ष्यों को अचीव नहीं कर सकते।
क्या बोला गया है कि ये sine qua non है, ज़रूरी है, चाहे हम डायरेक्टली लें चाहे हम इनडायरेक्टली लें। क्यों? क्योंकि ये हर गोल से कनेक्टेड है। अब सिंपल टर्म्स में देखा, देखिए, देखेंगे अगर हम लोग तो नॉर्मल भाषा में बात की जा रही है कि एनर्जी की, एनर्जी से ही हमें क्या मिलेगी, जो मतलब बिजली होती है, लाइट होती है, वो हमें एनर्जी से ही मिलेगी। तो जो वो लाइट है, अगर हम बात करें इंडस्ट्री की, तो इंडस्ट्रीज़ में भी क्या काम बिना लाइट के, बिना एक इंफ्रास्ट्रक्चर के क्या हो सकता है? क्या बिना लाइट के काम किया जा सकता है? या गर्मियों में क्या बिना फैंस के, बिना कूलर्स के, बिना एयर कंडीशंस के काम किया जा सकता है? बिल्कुल नहीं किया जा सकता। मशीन्स भी चलती हैं बहुत सारी, क्या मशीन्स बिना इलेक्ट्रिसिटी के चल सकती हैं? नहीं चल सकती। तो जब तक एनर्जी का गोल ही हम अचीव नहीं कर पाएंगे तब तक हम इंडस्ट्री को एफिशिएंटली रन नहीं कर पाएंगे। इंडस्ट्री या फिर उद्योग जिसे हम कहते हैं, उद्योग ढंग से काम नहीं कर पाएंगे। Innovation and infrastructure, innovation and infrastructure की जब हम बात करते हैं तो हम कुछ भी इनोवेशन करेंगे, नवाचार या बुनियादी ढांचा बनाएंगे, तो जब कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर ढांचा बनाने की प्रतिक्रिया हम करते हैं तो वहाँ पे भी इलेक्ट्रिसिटी होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी के बिना काम हो ही नहीं पाएगा। वहाँ पे वो स्ट्रक्चर बनाने की ज़रूरत, स्ट्रक्चर बनाने का फ़ायदा ही नहीं होगा। जैसे हम फॉर एन एग्जांपल, छोटा सा एग्जांपल लें कि आज, आज के टाइम पे भी ये फोकस किया जा रहा है कि कोल्ड स्टोरेजेस बनाएं या फिर फार्मर्स के, के ग्रेन्स रखने के लिए वेयर हाउसेस की उनको इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करें, वेयर हाउस बनाएं, ताकि वो वहाँ पे अपने जो ग्रेन्स हैं, उनका जो खाना है वो उसको स्टोर कर सके, रख सके। लेकिन अब वो जब वहाँ पे रखेंगे तो क्या वो वहाँ पे बिना लाइट के या बिना किसी चीज़ के वो रख सकते हैं? वहाँ पे भी तो उनको इलेक्ट्रिसिटी की या बहुत सारी वेरियस चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो बिना उसके तो इंफ्रास्ट्रक्चर भी कहीं पे वर्क नहीं कर सकता। Health and wellbeing, health and wellbeing में भी एनर्जी का बहुत ज़्यादा यूटिलाइजेशन है। जैसे जैसे अब हेल्थ में आज, आज के टाइम पे हम बात करें तो हेल्थ की बहुत सारी ऐसी मॉडर्न टेक्नोलॉजी आ गई है, ऐसी मॉडर्न मशीन्स आ गई है। जैसे कोरो सॉरी कैंसर की बात करें तो कैंसर के लिए थेरेपीज़ वगैरह होती हैं, बहुत सारी मॉडर्न इक्विपमेंट्स हैं जो यूज़ किए जाते हैं, और उसमें से मैक्सिमम ऑफ द इक्विपमेंट्स ऐसे होते हैं जो इलेक्ट्रिसिटी से चलते हैं, एनर्जी से चलते हैं।
ठीक है, तो इस तरीके से बहुत सारे जितने भी Sustainable Development Goals हैं वो सारे ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं एनर्जी से तो रिलेटेड है ही है। तो बिना एनर्जी उनको फुलफिल कर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। अब India की बात करें तो ये हमने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन में डाला, थोड़ा सा हम क्या डालेंगे अब मेन पार्ट में कि India के बारे में, क्योंकि हमें India की बात करनी है, India ने क्या प्रोग्रेस की है, India की क्या प्रोग्रेस है, तो हम बताएंगे India ने एक बहुत अच्छा रोल, बहुत अहम भूमिका निभाई है किसमें, Sustainable Development Goals को अचीव करने में, और बहुत ही अच्छा काम किया है एक क्लीन, साफ और एफिशिएंट कुशल ऊर्जा प्रदान करने में एक बहुत सराहनीय काम है, कमेंडेबल वर्क है India का। कैसे हम India की कुछ पॉलिसीज़ की बात करेंगे, India ने कुछ नीतियाँ बनाई हैं, कुछ काम करे हैं इसके फेवर में, तो हम उसकी बात करेंगे, उसको बताएंगे। हम बेसिकली जितनी भी एनर्जी से रिलेटेड India की पॉलिसीज़ हैं हम उनको यहाँ पे मेंशन करेंगे अपने मेन पार्ट बॉडी में। तो पहली प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। अब आप लोग जानते होंगे तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना क्या है, जिसमें बिलो पॉवर्टी लाइन की जो विमेन हैं उनको एलपीजी सिलेंडर्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। वो एलपीजी सिलेंडर्स क्यों प्रोवाइड किए जा रहे हैं, क्योंकि बिना सिलेंडर्स के जब वो उस पर भट्टी पे जब वो बनाते हैं, खाना बनाते हैं जो, तो खाना बनाने उस पर खाना बनाने में बहुत ज़्यादा धुआं हो जाता है, जिससे कि बच्चों पे भी की स्वास्थ्य पे भी बुरा असर पड़ता है और उन लेडीज़ के पे भी पड़ता है। अस्थमा की प्रॉब्लम होती है, रेस्पिरेटरी डिजीजेज होती है और भी बहुत सारी दिक्कतें होती हैं, उनको बीमारियां होंगी और पॉल्यूशन होगा बहुत ज़्यादा। इसकी वजह से सरकार ने उज्ज्वला योजना उनको एलपीजी सिलेंडर्स प्रोवाइड करने की दिशा में कार्य करना शुरू किया और बहुत सारे सिलेंडर्स वो प्रोवाइड कर भी चुके हैं। बहुत अच्छे पेस पे ये स्कीम वर्क कर रही है, पॉलिसी रन कर रही है। अगला हम बात करें तो गवर्नमेंट कमिटेड है कि ट्वेंटी फोर सेवन, चौबीस घंटे और सात के हफ्ते के सातों दिन सरकार एक reliable, विश्वसनीय और क्वालिटी गुणवत गुणवत्तापूर्ण पावर सप्लाई देगी लोगों को। मतलब पूरा टाइम चौबीस घंटे और सात हफ, हफ्ते के सातों के सातों दिन बिजली प्रदान की जाएगी लोगों को। इसके लिए सरकार ने क्या स्कीम लेके आए, दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, सौभाग्य स्कीम लेके आए, जिससे कि हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिफिकेशन हो जाएगा विलेजेस में, ठीक है, हर एक कोने तक कनेक्टिविटी होगी उसकी। तो इस तरीके से सरकार काम कर रही है कि हर किसी को उसका बेनिफिट मिले और सभी को एक अच्छी reliable विश्वसनीय एनर्जी भी मिले, एनर्जी ऊर्जा का वो उपयोग कर सकें। हम यहाँ पे वो भी डाल सकते हैं इंटरनेशनल सोलर अलायंस, जिस पे जो इंडिया का ही इनिशिएटिव है, फ्रांस के साथ मिलके इंडिया ने ये इनिशिएटिव लिया 2015 में, और बहुत बेस्ट इनिशिएटिव है, बहुत अच्छा वर्क कर रहा है इंडिया, जहाँ पे सोलर एनर्जी को कैप्चर किया जा रहा है, स्टोर किया जा रहा है और वो सभी कंट्रीज़ यूज़ कर सकती हैं। तो बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, उसको भी हम यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। अब इंडिया का जो शेयर है, अगर रिन्यूएबल एनर्जी के केस में हम इंडिया के शेयर की बात करें तो 2007 से इंडिया का शेयर कुल छः गुना बढ़ चुका है, सिक्स टाइम्स इंक्रीज़ हुआ है इंडिया का शेयर, क्योंकि इंडिया ने एक बहुत अच्छी तरीके से उस पर वर्क किया है, अच्छी पॉलिसीज़ लेकर आए हैं। और पॉलिसीज़ लाना ही सिर्फ ज़रूरी नहीं होता, सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है उन पॉलिसीज़ का इम्प्लीमेंटेशन। तो ये पॉलिसीज़ सरकार ने, गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बहुत अच्छे से इन पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट भी किया है। यस, कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत ड्रॉबैक हो ही जाता है, हर चीज़ में होता है, लेकिन ओवरऑल अगर देखें तो बहुत अच्छा इम्प्लीमेंटेशन हुआ है और बहुत अच्छे रिजल्ट्स भी हमें देखने को मिले हैं इसके रिगार्डिंग। देखें तो अभी रिसेंट सितंबर 2021 तक टोटल इंस्टॉल्ड कैपेसिटी इंडिया की जो एनर्जी की है वो 101.53 गीगावाट थी, जिसमें से 450 गीगावाट, 450 कहाँ से आ रहा है? रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज से इंडिया लेकर आ रही है। तो बहुत अच्छी और बहुत कमेंडेबल वर्क है इंडिया का जो इंडिया ने किया है इस डायरेक्शन में। इससे बहुत सारी चीज़ें हल होंगी। आज के टाइम पे क्लाइमेट चेंज कितना इंक्रीज़ हो रहा है, मतलब क्लाइमेट चेंज की वजह से टेम्परेचर कितना इंक्रीज़ हो रहा है, तो उसको भी हम टैकल कर सकते हैं अगर हम रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज को यूज़ करेंगे तो। क्योंकि क्या होगा, फॉसिल फ्यूल्स उतने ज़्यादा कम यूज़ होंगे, कोयले की डिमांड, कोल उतना ही ज़्यादा कम यूज़ होगा, तो वो कम यूज़ होने से क्या होगा, पोल्यूशन कम होगा, पोल्यूशन कम होगा तो ग्लोबल वार्मिंग भी कम होगी, और ग्लोबल वार्मिंग कम होगी तो बेसिकली टेम्परेचर क्या आ जाएगा, बैक टू नॉर्मल। तो इसीलिए ये बहुत अच्छी शुरुआत है और एक बहुत अच्छा स्टेप है जो इंडिया ने लिया है। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने गाइडलाइंस प्रोवाइड करी थी किसके रिगार्डिंग, मैंडेटरी इंस्टॉलेशन, मतलब ज़रूर एक ज़रूरी तौर पे अनिवार्य कर दिया था स्थापना किसकी, एनर्जी एफिशिएंट अप्लायंसेस। इसी तरीके से मैं बताती हूँ, जैसे अभी एक तरीके से क्या बताएं, इंफ्रास्ट्रक्चर बोल दीजिए या एक प्लान दिया था सरकार ने, और वो प्लान क्या था कि जो भी अब बिल्डिंग्स बनेंगी, जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा, उन बिल्डिंग्स की वॉल्स में वाटर पाइप्स डालेंगे। वाटर पाइप्स डालने के स-, का फ़ायदा क्या होगा कि वो जो वॉल्स है, अब पानी क्या होता है, पानी ठंडा होता है, पानी से वो दीवारें क्या रहेंगी, थोड़ी ठंडी रहेंगी, दीवारें ठंडी रहेंगी तो वहाँ पे जो अंदर एनवायरनमेंट है वो भी ठंडा रहेगा।
एनवायरनमेंट ठंडा रहने से ये जो आजकल एयर कंडीशंस की ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है और एयर कंडीशंस कहीं ना कहीं हमारे एनवायरनमेंट को हार्म भी करते हैं और बहुत ज़्यादा करते हैं, क्योंकि उसमें सी एफ सीज़ भी रिलीज़ होता है। तो इसीलिए आ, सरकार ने क्या पॉलिसी लेकर आए हैं, क्या एक इनिशिएटिव लिया है कि बिल्डिंग्स में की वॉल्स में वाटर पाइप्स डालिए। वाटर पाइप्स डालने से वॉल्स ठंडी रहेंगी तो अंदर का एनवायरनमेंट भी ठंडा रहेगा और एयर कंडीशंस की नीड बहुत कम पड़ेगी उससे। तो एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट की बिल्डिंग्स में लाने की बात की गई है, जो, जो कौन इम्प्लीमेंट करेगा, एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड। तो इंडिया ने, अब हमने इंडिया की प्रोग्रेस की बात की कि इंडिया ने क्या क्या काम किया, तो हमने हर चीज़ में बात की इंडिया की कि बहुत सारी पॉलिसीज़ इंडिया लेकर आई है जिस पे वो अच्छा वर्क कर रही है। जितनी भी पॉलिसीज़ हैं उनका इम्प्लीमेंटेशन भी ठीक अच्छे तरीके से हुआ है। इम्प्लीमेंटेशन अच्छे तरीके से होने की वजह से रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज भी इंडिया बहुत ज़्यादा अच्छी कैपेसिटी पे इंस्टॉल कर पाई है। तो इंडिया की प्रोग्रेस हमने बता दी कि बहुत अच्छे तरीके से हुई है। अब हम अगर इसको कंक्लूड करना चाहें, कंक्लूडिंग लाइंस में हम क्या दे सकते हैं? अकॉर्डिंग टू लॉसन, लॉसन ने आ, कुछ चीज़ बताई है जिसके बारे में हम यहाँ पे कन्वे कर रहे हैं, कोट कर रहे हैं। There is reduction in gender gap in India. कि एनर्जी से उन्होंने क्या चीज़ बताई कि जेंडर गैप में भी कम हुई है, जेंडर इनइक्वालिटी भी कम हुई है। जेंडर इनइक्वालिटी भी क्या है हमारा Sustainable Development Goal ही तो है। तो जेंडर इनइक्वालिटी भी कम हुई है, जेंडर गैप में बहुत आ, कमी देखने को मिली है हमें। किसकी वजह से? क्योंकि एक अच्छी reliable, विश्वसनीय, Sustainable energy, modern energy हमें हमें हमने उसको एक्सेस किया है, हमें वो एनर्जी मिली है। वो एनर्जी मिलने की वजह से क्या हुआ है? अब आप लोग सोच रहे होंगे कि एनर्जी से जेंडर इक्वालिटी इनइक्वालिटी कैसे कम हो गई। समझते हैं। देखिए, जो हमारी विमेन है या फिर गर्ल्स हैं, उनको इतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड नहीं की जाती हैं। तो इसीलिए वहाँ पे जब उनको एनर्जी, इलेक्ट्रिसिटी, जैसे गाँव के क्षेत्रों में अगर हम बात करें, ग्रामीण क्षेत्रों में, तो उनको इलेक्ट्रिसिटी की भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो क्या करते हैं लोगों की थोड़ी सी जो अभी आजकल तो बहुत ज़्यादा एडवांस हो चुके हैं कि सभी गर्ल्स को बढ़ावा देते हैं पढ़ाई के लिए और जॉब के लिए, हर चीज़ के लिए। लेकिन जो उस बैकग्राउंड के लोग हैं जो अभी भी लड़कियों को दबा के रखते हैं, पीछे रखते हैं, उनको इम्पोर्टेंस नहीं देते, वो सिर्फ लड़कों को इम्पोर्टेंस देते हैं। तो वो जो इलेक्ट्रिसिटी की की वजह से जो भी उनको फैसिलिटीज़ देनी होती है तो वो बॉयज़ के लिए तो मैनेज कर लेते हैं, लेकिन वो गर्ल्स को नहीं देते। वो गर्ल्स को सिर्फ वही फैसिलिटीज़ देते हैं जिस पे उनका, उनको ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ रहा, उनकी मेहनत नहीं लग रही कुछ। तो जब गर्ल्स को या जब हर पीपल को हर विलेज में, हर एक एरिया में एनर्जी, इलेक्ट्रिसिटी भरपूर मात्रा में और हर टाइम मिलेगी तो लड़कियाँ भी पढ़ने के लिए उजागर होंगी, लड़कियाँ पढ़ेंगी। पढ़ेंगी तो वो जॉब करेंगी, काम करेंगी, they will find jobs, income होगी, they would be independent, independent होंगी, अच्छी पोजीशन पे जाएंगी, अच्छे स्केल पे खड़ी रहेंगी। तो सिर्फ एक एनर्जी से, अच्छी एनर्जी से, इलेक्ट्रिसिटी से गर्ल्स की लाइफ पे, विमेन की लाइफ पे भी एक बहुत अच्छा इम्पैक्ट पड़ रहा है और पड़ेगा आगे भी, और वो अच्छी तरह बेटरमेंट में इंक्रीज़ ही होगा। और जैसे जैसे ये होता चला जाएगा तो जो ये मानसिकता है लोगों की, जो भी पुरानी मानसिकता है जिसको हम कह देते हैं कि छोटी सोच वाला बंदा है, तो वो अपने आप ही कम होती जाएगी, क्योंकि एजुकेशन बदल देता है सभी को नहीं, लेकिन फिर भी मैक्सिमम एजुकेशन बहुत इम्पैक्ट करता है हमारी नॉलेज पे और हमारी थिंकिंग कैपेसिटी पे कि हम किस तरीके से सोचते हैं। तो इसीलिए जेंडर इनइक्वालिटी भी उससे सॉल्व होगी। कुछ केसेस ऐसे भी हैं कि जहाँ पे अब एक्सेसिबिलिटी हमने बात की कि सरकार बहुत सारी पॉलिसीज़ कर रहे हैं, लास्ट माइल कनेक्टिविटी प्रोवाइड कर रहे हैं कि आ, हर एक एरिया तक एनर्जी की कनेक्टिविटी हो, इलेक्ट्रिसिटी मिले, सब कुछ मिले। लेकिन उसके बावजूद जैसे मैंने अभी बात की थी कि कहीं ना कहीं ड्रॉबैक्स तो होते ही हैं, तो वो यही ड्रॉबैक की बात की है लॉसन ने कि बेशक से कितनी भी एक्सेसिबिलिटी सरकार बोल रही है प्रोवाइड करने के, बट फिर भी वहाँ पे क्वेश्चंस रेज होते हैं क्योंकि एक गैप आ जाता है कनेक्टिविटी में, जहाँ पे कि बहुत सारे हाउस होल्ड्स, बहुत सारे घर ऐसे भी हैं जहाँ पे उनको इलेक्ट्रिफिकेशन नहीं हो पा रहा या उनको इलेक्ट्रिसिटी नहीं मिल पा रही है। तो वही वो थोड़ा सा ठीक है, बहुत अच्छे से इम्प्लीमेंट कर रही है सरकार, बहुत अच्छे से कर रही है, बट येस थोड़ा बहुत जो थोड़े से ड्रॉबैक्स तो होते हैं तो वो यहाँ पर भी हैं, वो हमें देखने को मिल रहे हैं। तो ऑन द बेसिस ऑफ कि अब ओवरऑल अगर हम बात करें तो हम ये कह सकते हैं और हम बिल्कुल सेटिस्फैक्टरीली ये चीज़ बोल सकते हैं कि Sustainable Development Goal सेवन मतलब energy, access to affordable, reliable, sustainable and modern energy को अचीव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये अचीव होगी तो ही हम अपने बाकी गोल्स को अचीव कर पाएंगे और हम अपना ट्वेंटी थर्टी वाले टारगेट पर खरे उतर पाएंगे। अगर हम इसी गोल को नहीं अचीव कर पाए तो हम अपना ट्वेंटी थर्टी का टारगेट भी अचीव नहीं कर पाएंगे। So with this I conclude this आई होप आप लोगों को ये एनालिसिस पसंद आया होगा। प्लीज़ से अपना फीडबैक दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। और जाते जाते मैं आपको कोर्सेज़ के बारे में एक बार और रिमाइंड करा दूँ तो Current Affairs बैच है जिसमें PDFs plus live doubt sessions लिए जाते हैं। जीएस फुल फ्लेज्ड बैच है, pre plus mains highly recommended, ज़रूर ज्वाइन कीजिए उसको। mains answer writing बैच है, अभी लॉन्च हुआ है, आपको ज्वाइन जल्दी से ज्वाइन कीजिए उसको ताकि आप उसका सारे बेनिफिट्स ले सकें। और N C R T test series cum self study batch है जिसमें टारगेट्स प्रोवाइड होते हैं और टेस्ट सीरीज़ होती है। So thank you guys, have a great day ahead. जय हिंद।